Hello guys, welcome to my channel pushpa ki rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ matar ki kachori। यहाँ पर मैंने एक कटोरी आटा लिया हुआ है, ये कम से कम 200 ग्राम 250 ग्राम के करीब है, दो कप कटोरी। अब इसमें मैं दो चम्मच तेल ऐड करके इस आटे को मुझे अच्छी तरह से गूँथना है, सॉफ्ट की तरह, न ज़्यादा टाइट रखना है और सॉफ्ट एकदम। तो इसको चलो हम आटा को लगा लेते हैं। थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके हम आटे को लगा लेंगे। देखिए इस तरह हम आटे को लगा लेते हैं। ये देख सकते हैं अभी मैं अच्छे अच्छे से तरह से मैश करूँगी आटे को, जितना हो सके हमारा आटा अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए। आटा हमारा लग गया है। अब मैं इसे चार से पाँच मिनट के रेस्ट के लिए छोड़ देती हूँ। यहाँ पे ये जो मैंने मटर ली है कम से कम 300 ग्राम के करीब है। इसको मैंने अच्छी तरह से धो लिया है, वॉश कर लिया है। अब एक हम जार लेंगे और उसमें इसको हम क्रैश कर लेंगे, यानी कि मैश दरदरा करना है हमें, इसे एकदम बारीक पेस्ट नहीं बनाना है। ये देखिए हमने एक जार लिया हुआ है, इसमें हम इसको ऐड कर ले रहे हैं। जितना मटर आएगा हम उतना ऐड कर लेंगे, बाकी हम इसे दो बार में पीस लेंगे। मटर को हमने ऐड कर दिया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे कुछ लहसुन की कलियाँ, बारीक कटी हुई मिर्च। ये मैंने दो से तीन मिर्च ली हुई है। यहाँ पे आप इसे कम या ज़्यादा कर सकते हैं अपने स्वाद के अनुसार। इसे जो है मैं मटर में फ्लेवर अच्छा आएगा और टेस्ट भी अच्छा लगेगा। ये देखिए हमने इसको भी क्रश कर लिया है। अब इसे मैं एक बर्तन में निकाल के रख लूँगी। ये देखिए अब इसे मैंने एक बार कटोरे में निकाल ली हुई है और मैं इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना। तब तक मैंने एक कढ़ाई चढ़ा दी है गैस पर और इसमें दो से तीन टेबल स्पून ऑयल डालेंगे। हमें ज़्यादा ऑयल नहीं डालना है। ऑयल हमारा गर्म हो जाए फिर इसमें हम डालेंगे वन टेबल स्पून जीरा और बारीक करके हम ये क्रश करके साबुत धनिया ऐड करेंगे। फिर इसमें हम धनिया को भी क्रश करके ऐड कर देते हैं। ये देखिए ऐसे को मैं भून लूँगी थोड़ा सा, एक से दो मिनट। ये देखिए हमारा ये लाल हो चुका है, इसे में एकदम जलाना नहीं है। अब इसमें अब ऐड करेंगे जो हमने हरी मटर क्रश करके रखी हुई है, उसको मैं इसमें ऐड करूँगी। देखिए जीरा हमारा भून चुका है।
ये लीजिए, हमने मटर भी इसमें ऐड कर दिया है। इसे हमें हल्का सॉफ्ट करना है मटर को, ज़्यादा नहीं पकाना है, एक से दो मिनट ही पकाना है हमें इसे। इस तरह चलाते हुए पकाना है, जिससे ये नीचे लगने ना पाए और हमारी मटर जो है थोड़ी हल्की सी सॉफ्ट हो जाए। ये बहुत जल्दी अब इसमें हम ऐड करेंगे स्वाद के अनुसार नमक और फिर इसको हम चला देंगे। देखिए, आप जब भी matar ki kachori बनाएँ तो इस तरह बनाइए, इससे इस तरह matar ki kachori बहुत टेस्टी बनकर तैयार होती है। ये देखिए, ये हमारी पक चुकी है, सॉफ्ट हो चुकी है मटर। अब हम इस गैस की फ्लेम को कर देंगे बंद, इसे थोड़ा ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। आप देख सकते हैं, इसे मैंने एक बर्तन में ये निकाल लिया है। ये देखिए, अभी हमने जो आटा रखा हुआ था लगाकर, ये देखिए हमारा आटा सॉफ्ट हो चुका है। इसमें से मैंने आधी लोई कट कर ली है और बाकी का आटा हटा दिया है। अब हम इसको ये इस तरह करके हम इसके पेड़े बना लेंगे, तीन से चार। और इधर ये जो मटर रखी हुई है, ये ठंडी हो चुकी थी, इनकी मैं छोटी छोटी लोइयाँ बना ले रही हूँ गोल करके। मैं इसे डायरेक्ट नहीं भरूँगी, मैं पहले इनकी गोल गोल सी मटर की लोई बनाकर रख लूँगी। ये देखिए इस तरह जितनी बनती है, ये देखिए यहाँ पर इतनी बनकर तैयार हुई है। यहाँ पे मैं ज़्यादा भर के तैयार करी हूँ। ये अब थोड़ा सा आटा सूखा डालकर मैं इसकी लोइयाँ बना लूँगी। तीन से चार, हमें ज़्यादा छोटी नहीं रखनी है, ठीक ठीक मीडियम साइज़ की रखनी है, जिससे हमारी कचौड़ी जो है अच्छी फूली फूली और सॉफ्ट बनकर तैयार हो, करारी कुरकुरी। ये देखिए, जब भी कचौड़ी थोड़ा सा हल्का सा आटा को डस्ट किया और इस तरह मैं इस तरह कटोरी बनाएंगे। ये देखिए, अब ये जो हमने matar की लोई बनाई थी उसको इस तरह इसमें ऐड कर देंगे और इस तरह उसका मुंह बंद करके और इस तरह हमें हल्के हाथों से प्रेस कर देना है। और ये देखिए हमारी ये matar ki kachori एक बनकर तैयार है। बाकी की भी हमें इसी तरह बना लेना है। चलिए मैं तब तक आपको एक और बना के दिखा देती हूँ। आप इसका साइज़ थोड़ा छोटा या इससे थोड़ा बड़ा रखना चाहते हैं तो अपने हिसाब से रख सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे मैं दूसरा पीस बनाकर दिखा दे रही हूँ आपको। मैं अंगूठे की मदद से अंदर की ओर इसको प्रेस करूँगी, जिससे कटोरी शेप में हो जाएगा।
और इसी तरह मटर को भरकर हमें सभी कचौड़ी तैयार कर लेनी है। यहाँ पे मैंने गैस पे एक पैन चढ़ा दिया है और ऑयल डाल दिया है गर्म होने के लिए। हमारी कचौड़ियाँ तैयार हो चुकी हैं। अब मैं इसमें जो बनी हुई कचौड़ियाँ हैं, देखिए इसमें फ्राई होने के लिए ऐड कर दूँगी। ये देखिए, यहाँ पे मैं दो से तीन ही डाल रही हूँ, जिससे ये अच्छी तरह से पक जाए और चलाने में भी आसानी हो। हम इसे उलटते पलटते चलाना है और गोल्डन ब्राउन होने तक लो मीडियम फ्लेम करके। ये देखिए, हमारी कचौड़ी इस तरह हम पलट दिया है और दूसरी तरफ़ भी इसको हमें इस तरह फ्राई कर लेना है। तेल हमारा अच्छा सा गर्म हो चुका है। अब देखिए कल, कचौड़ी का कलर बदल रहा है, हल्का गोल्डन हो रहा। इसी तरह से हमें सभी कचौड़ियों को निकाल लेना है मटर की। इस तरह matar ki kachori बना के देखिए, आपको वाकई में बहुत अच्छी और खाने में भी इससे स्वाद लगेगी। आप इसे किसी के साथ भी खा सकते खा सकते हैं। ये देख सकते हैं आप कितनी खस्ता और करारी बनकर तैयार हुई है हमारी ये matar ki kachori. चलिए इन्हें हम बाहर निकाल लेते हैं और जो बाकी की हैं उसको भी मैं इसी तरह फ्राई कर लेती हूँ। इसमें भी जो बाकी है अभी उसको भी मैं दो से तीन डालकर इसको भी फ्राई कर लूँगी। उलटते पलटते लो मीडियम फ्लेम पर इस तरह मैं इसे भी फ्राई कर लूँगी। ये देखिए हमारी दूसरा भी तैयार हो चुका है। इसी तरह करके हमने सारी कचौड़ियों को तैयार कर लिया है। अब आप देख सकते हैं हमारी कचौड़ियाँ बनकर तैयार हैं।
तो आपको हमारी ये matar ki kachori की recipe कैसी?